हेलो गाइज वेलकम बैक टियर ओन चैनल एंड गाइज एज वी ओलनों की अफगानिस्तान में अभी क्या सीन चल रहा है अफगानिस्तान और तालीबान के बीच में जो चल रहा है वो हम सब लोगों कोई पता है वहां की प्रेसिडेंट जा चुके हैं सारे गवर्मेंट ओफ सब कुछ मेंशन है कि कितना एरिया उन्होंने कौनसी डेट को कवर कर लिया था तो पहले आप लोग वो देखो और गाइज जैसा आप लोग देख सकतेंगी ओल्मोस्ट पूरा अफगानिस्तान टेक जो काबूल एरपोर्ट है आज वहां पे कुछ ऐसा देखने को मिला जो देखके पैरों के नीचे से जमीन खिसक जाएगी बाई लिटरली और वी कैनोट इवन इमेजिन इस सिचुएशन की जहां पे लोगों को अपना ही गर छोड़के सब कुछ चोड़के बस अपनी जान की परवा करके भागना पड़े वहां से अपने देश को छोड़के अपने घर को छोड़के अपने बिलोंग विंग्स को और वहां पर युएस एरफोर्स का एक एरक्राफ्ट मोजूद था तो वहां पर लोग कैसे भर रहे हैं मनलब बिल्कुल इतने जादा मांट में लोग उसके अंदर गुसरे में आप लोगों को दिखाता हूं बहले और सिर्फ गुसी नहीं रहे हैं उसके भार भी विंग्स गाइज यह तो एक छोटी सी जलक थी अब जो में चीज है ना वो मैं आप लोगों को दिखाता हूं जो जब वो एरक्राफ्ट फ्लाई कर रहा था जो लोग भार थी उनमें से कुछ लोग धीरे-धीरे करके करके एरप्लेन से नीचे गिरते गए जब एरक्राफ्ट दिखाता हूं वो जान बचाने के लिए जो स्टेप उठा रहे थे उससे भी कोई फायदा नहीं हो उससे भी जान गई मतलब आगे कुवा पीछे खाई वाली सिच्वेशन हो गई है यह अफगानिस्तान के लिए कुछ नहीं कर सकते सो गाइज आई डोंट नो क्या होगा आगे इन फैक्ट कुछ भी नहीं हो सकता शायद अब गाइज यही एक चोटी सी वीडियो थी आम जस्ट होपिंग और प्रेइंग की सारे लोग सुरक्षित रहें बट कुछ नहीं कर सकते आर ऐसी सिचुएशन में इन गाइज मैं इस वीडियो को यहीं एंड करना चाहूँगा एक चोटा सा अपडेट था मैंने सोचा आप लोगों को दे दूँँ तो गाइज मिलते हैं आप से नेक्स वीडियो तिल देन गुडबाय और टेक केर ध्यान रखें आप सब अपना